हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम उत्तराखंड के आदि निवासी या पुरा प्रजातियाँ पार्ट थ्री के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें आज हम उत्तराखंड की दो प्रमुख प्रजातियों या जातियों के बारे में बात करेंगे। एक है दोस्तों खस और दूसरा है शक, और ये दोनों ही जातियाँ दोस्तों महत्वपूर्ण हैं। और इससे पहले के दो पार्ट्स में मैं आपको कोल और किरात जाति के इतिहास के बारे में बता चुका हूं और वहां से जो भी प्रश्न एग्जाम में अभी तक पूछे गए हैं उनके बारे में भी आपको बता चुका हूं। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों क्या उत्तराखंड की खस प्रजाति। आपको पता है कि खसों से पहले यहाँ पे कोल्हू और किरातों के द्वारा शासन किया गया था। उसके बाद में खस उत्तराखंड आते हैं और खसों के वंशज दोस्तों अभी प्रेजेंट टाइम तक ऐसा माना जाता है कि उत्तराखंड में निवास करते हैं, ठीक है। और खसों ने उत्तराखंड में जैसे ही आए तो खसों से पहले उत्तराखंड में किरातों का आधिपत्य था, यानी कि किरात शासन करते थे। उसके बाद में खसों ने किरातों के आधिपत्य को समाप्त किया तथा किरातों की भूमि को हथिया लिया और उसके बाद यहाँ पे खस प्रजाति का निवास स्थान माना जाता है उत्तराखंड के इस क्षेत्र को, जो पहले क्षेत्र किरातों के पास हुआ करता था। खसों ने किरातों को युद्धों में हराकर उस क्षेत्र को किरातों से छीनकर वहां पे अपना प्रचार प्रसार किया था। इसी कारण हम यहाँ पे उत्तराखंड की खस प्रजाति के बारे में पढ़ने वाले हैं। और राहुल सांकृत्यायन जी दोस्तों कहते भी हैं कि उत्तराखंड की जो खस भूमि थी, यह खस भूमि बनने से पहले किरात भूमि या फिर किरात मंडले था। खस मंडले बनने से पहले क्या था, किरात मंडले था। यानी कि जो किरातों का अंत किसने किया, खस के द्वारा किरातों का अंत किया गया। और उसके बाद में जो किरातों का क्षेत्र था वहां पे किसने शासन किया, खसों ने शासन किया। अब दोस्तों खस शासन कर रहे हैं, लेकिन खसों के साथ साथ में किरात और कोलों का कुछ कुछ स्थानों पे किरात और कोल भी शासन करते थे, लेकिन वो खसों के अधीन रहकर ही वहां पर फिर शासन किया करते थे। इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो चलिए बढ़ते हैं उत्तराखंड की खस प्रजाति के बारे में। सबसे पहले खस शब्द की उत्पत्ति बढ़ते हैं। खस शब्द संस्कृत के क्षेत्रीय शब्द से आया है, जिसका अर्थ है नेपाल और भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाली एक योद्धा प्रजाति। एक योद्धा प्रजाति के रूप में इसे जाना जाता है। और खस प्रजाति के या जाति के जो लोग होते हैं, इनकी मुखाकृति लंबी, सीधी व ऊंची नासिका, मूछ दाढ़ी की प्रचुरता अधिकता पाई जाती है। अपेक्षाकृत लंबे और हट्टे कट्टे हष्टपुष्ट शरीर के खस जाति के लोग होते हैं, जो कि अपने युद्ध के कारण या शौर्यवान होने के कारण काफ़ी प्रसिद्धि पाए हुए थे। और ये जो खस जाति थी, इनके बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि ये अपने आप को आर्यों का वंशज या आर्यों की संतान कहते थे। तो अगर आपसे प्रश्न हो जाता है कि कौन सा जाति अपने आप को आर्यों का वंशज या आर्यों की संतान कहते थे, वो थी दोस्तों खस जाति। क्यों? क्योंकि खस जाति के जो वंशज थे वो आर्यों से बहुत अधिक प्रभावित हुए थे। इसी कारण उन्होंने कहा कि हम क्या है, आर्यों की संतान हैं, और आर्यों की संतान कहने में गर्व की अनुभूति करते थे। इसी कारण आर्यों की संतान के रूप में भी खस जाति को जाना जाता है।
और नेपाल और भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाली एक योद्धा प्रजाति के रूप में खसों को जाना जाता है। इसी के साथ साथ हम ये कह सकते हैं दोस्तों नॉर्मली कि प्राचीन काल में गंगा मैदान से लेकर दक्षिण के पठार तक हमारा खस जाति का प्रचार प्रसार हमें देखने को मिलता है। खस प्रजाति के कुछ अन्य नाम भी हैं। पहाड़ी राजपूत भी खसों को कहा जाता है, खस राजपूत भी कहा जाता है और गोरखाला नाम से, गोरखाला नाम से भी खस प्रजाति को जाना जाता है। अब खस प्रजाति के बारे में हमें दोस्तों कहाँ कहाँ पे वर्णन मिलता है, कहाँ से हमें खस प्रजाति के बारे में पता चलता है, ये पढ़ लेते हैं। खस प्रजाति का वर्णन महाभारत के सभा पर्व में हुआ है। क्या? महाभारत के सभा पर्व में दोस्तों हमें खस जाति का वर्णन मिलता है। इसी के साथ साथ में महाभारत, मनुस्मृति, मुद्रा राक्षस, बृहद संहिता जैसे जो हमारे भारतीय ग्रंथ हैं उनमें भी हमें खसों का वर्णन मिलता है। टॉलमी, पिलनी और अलबरूनी नामक जो विदेशी लेखक हैं उन्होंने भी अपने ग्रंथों में उत्तराखंड के इस क्षेत्र में खसों का वर्णन किया हुआ है। और महाभारत के जो सभा पर्व है उसमें तो दोस्तों ऐसा कहा गया है कि खस प्रजाति ने पांडवों के खिलाफ कौरवों के तरफ से युद्ध में भाग लिया था, यानी कि कौरवों के सपोर्टेबल थे कौन? खस प्रजाति के लोग। तो महाभारत के सभा पर्व में क्या होता है, हमें खसों के संबंध में उल्लेख मिलता है और यहाँ से हमें ये पता चलता है कि अर्जुन ने उत्तर दिग्विजय के समय खसों पर विजय पाई थी और ये खस युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में पिपीलिक, स्वर्ण, द्रोण, कृष्ण, श्वेत, चामर तथा ब्रह्मकमल का पुष्प और मधु भेंट करने आए थे युधिष्ठिर को। और महाभारत से ज्ञात जो हमारा ये सभा पर्व है, इसी से हमें यह भी ज्ञात होता है कि महाभारत के युद्ध में जो एक खस थे इन्होंने कौरवों की ओर से लड़े थे, यानी कि कौरवों की ओर से युद्ध में भाग लिया था, यानी कि पांडवों के अपोजिट से ये हमारे लड़े थे। तो यहाँ से हमें क्या होता है, महाभारत के सभा पर्व से हमें खस प्रजाति का वर्णन मिलता है, तो बहुत महत्वपूर्ण है। इसी के साथ साथ वायु पुराण, वराह मिहिर की जो पुस्तक है वराह संहिता, महाभारत, मनुस्मृति, मुद्रा राक्षस आदि ग्रंथों से भी हमें खसों का वर्णन मिलता है। टॉलमी, पिलनी, अलबरूनी आदि लेखकों ने भी अपने ग्रंथ में इस क्षेत्र में खसों का वर्णन किया हुआ है। स्कंद पुराण में दोस्तों केदार मंडल, यानी कि जो अभी हमारा वर्तमान का गढ़वाल मंडल है, को खस मंडले कहकर भी संबोधित किया गया। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि किस पुराण में केदार मंडल को या केदारखंड को खस मंडल कह के संबोधित किया गया है, तो स्कंद पुराण में किया गया है। और राहुल सांकृत्यायन जी भी ये कहते हैं कि उत्तराखंड की जो एक खस भूमि थी, यह खस मंडले बनने से पूर्व क्या था, किरात मंडले या फिर किरात भूमि था। और स्कंद पुराण के केदारखंड में भी हमें इसका उल्लेख देखने को मिलता है। खजुराहो के शिलालेखों में भी हमें खस जाति का उल्लेख मिलता है। किसमें? खजुराहो के शिलालेखों में। महाभारत के सभा पर्व में खसों के संबंध का उल्लेख करता है और महाभारत में खस प्रजाति कौरवों की तरफ से महाभारत के युद्ध में इन्होंने भाग लिया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। राजशेखर की पुस्तक काव्य मीमांसा में कार्तिकेयपुर के शासक खसपति का उल्लेख है। दोस्तों ये प्रश्न इंपोर्टेंट है कि किसकी पुस्तक में कार्तिकेयपुर के शासक खसपति का उल्लेख है, तो राजशेखर की पुस्तक काव्य मीमांसा में क्या है, खसों के शासक खसपति या कार्तिकेयपुर के शासक खसपति का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। खस जाति के बारे में ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि खस जाति क्या थी, गुप्तकालीन थी। और वराहमिहिर की बृहद संहिता में खसों को क्या कहा गया है, तंगा कहा गया है। क्या? तंगा। तो प्रश्न ये भी बन सकता है कि तंगा किस जाति को कहा गया है, तो खसों को कहा गया है, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण खस से दोस्तों ये प्रश्न इंपोर्टेंट है कि ये आर्यों के वंशज थे, राजपूत या क्षत्रिय। राजशेखर की पुस्तक काव्य मीमांसा में कार्तिकेयपुर के शासक खसपति का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ यह एक गुप्तकालीन जाति थी जिसे वराहमिहिर की बृहद संहिता में क्या कहा गया, तंगा कहकर संबोधित किया गया है। और स्कंद पुराण के केदार खंड में हमें क्या मिलता है, इसका नाम जो एक खस लोग जहाँ पे निवास करते थे उसे खस मंडली नाम से उल्लेखित किया गया है। और जिन जिन पुस्तकों में, जैसे कि महाभारत के सभा पर्व में, वायु पुराण में, मुद्रा राक्षक में, बृहद संहिता में, जो विदेशी लेखों के के जो हमें लेख मिले हैं, ग्रंथ मिले हैं, वहां पे भी हमें खस जाति के उल्लेख का वर्णन मिलता है। खजुराहो के शिलालेखों से हमें इसका वर्णन मिलता है। और प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि खसू ने महाभारत के युद्ध में किसके तरफ से पार्टिसिपेट किया था, तो कौरवों की तरफ से युद्ध में इन्होंने भाग लिया था, ठीक है। ये एक दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। एक काव्य मीमांसा में कार्तिकेयपुर के साथ साथ खसपति का उल्लेख है और ये कहते हैं गुप्तकालीन थी और बृहद संहिता में खसों को क्या कहा गया है, तंगा कहा गया है। बंगाल के पाल शासकों के अभिलेख में भी अशोक चल्ल राजा को खस देश का राजा कहा गया है। अभी मैंने आपको बताया ना कि भारत और नेपाल का पहाड़ी क्षेत्र में इसका निवास, तो अशोक चल्ल नेपाल का राजा था, इसी कारण बंगाल के पाल शासकों के अभिलेख में अशोक चल्ल राजा को खस देश का राजा कहा गया है। किसे? अशोक चल्ल को खस देश का राजा कहकर संबोधित किया गया है। खसों को पर्वतों पर निवास करने वाली पाषाण योधी तथा बांस के वनों में निवास करने वाला भी कहा गया। तो कौन सी जनजाति को पर्वतों में निवास करने वाली पाषाण योधी या बांस के वनों में निवास करने वाला कहा गया है? तो खसों को ही कहा गया है। एक बार दोस्तों आप ये पॉइंट डायरेक्टली पढ़ लीजिएगा, पूरा थ्योरी वाला पोर्शन है। यहाँ से आपको इसी प्रकार से प्रश्न बनेगा कि किस पुस्तक में क्या कहा गया है, किस पुस्तक में हमें खसों के बारे में उल्लेख मिलता है, या किस पुस्तक में इनको तंगा कहा गया है, बृहद संहिता में खसों को क्या कहा गया है, या इसी प्रकार से बच जाएगा कि कार्तिकेयपुर के वंशज खसपति का उल्लेख हमें किस पुस्तक में मिलता है, कौन सी जनजाति या जाति, सॉरी जाति अपने आप को आर्यों का वंशज मानते हुए फक्र महसूस करती थी या अपने आप को आर्यों की संतान कहलाती थी। इस प्रकार के प्रश्न यहाँ से बनते हैं, तो ये आपको डायरेक्टली याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे खजुराहो के शिलालेखों में भी इसका वर्णन मिला है, स्कंद पुराण के केदारखंड में खस मंडली का प्रयोग किया गया है। डायरेक्टली बन जाएगा कि राहुल सांकृत्यायन किसके अनुसार उत्तराखंड की खस भूमि बनने से पहले एक किरात भूमि या किरात मंडल था, तो राहुल सांकृत्यायन के अनुसार, ठीक है। अब इनके कुछ धर्म के संबंध में बात कर लेते हैं कि जो खस प्रजाति थी यह हिंदू धर्म को खस प्रजाति के लोग मानते थे। किस धर्म को मानते थे? हिंदू धर्म को मानते थे। और इनमें संयुक्त परिवार, सॉरी संयुक्त परिवार की जो व्यवस्था थी इनमें पाई जाती थी। तो संयुक्त परिवार की व्यवस्था हमारी किसमें, सकू में, खसू में भी पाई जाती थी। इसी के साथ साथ में खस प्रजाति भगवान शिव के उपासक हुआ करती थी और ये नरसिंह तथा नाग पूजा भी करती थी और नरसिंह और नाग पूजा के साथ ही साथ दोस्तों भूत प्रेतों पर विश्वास करती थी। और जो ग्राम देवों की मान्यता या ग्राम देवता पूजने की मान्यता खसू के समय भी विद्यमान थी और पशु बलि और जागर प्रथा का प्रचलन भी हमें खसू में देखने को मिलता है। ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बस ये किस देवता का उपासक हुआ करते हैं, शिव, शिव भगवान शिव की, और नरसिंह और नाग पूजा के अतिरिक्त भूत प्रेत पर भी ये विश्वास करते हैं, ठीक है।
और भटकती आत्माओं पर भी ये लोग विश्वास करते थे। ग्राम देवता की मान्यता इनमें थी, जागर का प्रचलन था और बलि की प्रथा में इनमें भी प्रचलित रही थी। और खसू के बारे में दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि उत्तराखंड की अभी हमारी प्रेजेंट टाइम पे भी खसू की जो उपजातियां हैं यहाँ पे रह रही हैं, खसू के ही वंशज यहाँ पे रह रहे हैं, लेकिन वो अपने आप को खस कहलवाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि खस या खसिया निम्नता का सूचक माना जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं, खस या खसिया निम्नता का सूचक माना जाता है, इसलिए जो खस लोग हैं वह अपने आप को खस कहलाना पसंद नहीं करते हैं। और खस जो है बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के होते थे, नाग देवता की पूजा करते थे, नरसिंह की पूजा करते थे, भगवान शिव की भी ये पूजा करते थे। और खस देवता के जो स्थानिक या खस प्रजाति के जो स्थानीय देवता थे वह कौन थे? मस्टो थे। तो प्रश्न इंपोर्टेंट है, खस देवता या खस प्रजाति के स्थानीय देवता कौन हुआ करते थे? मस्टो थे। ठीक है, और खस लोग इनकी पूजा को देवाली कहा करते थे। तो प्रश्न इंपोर्टेंट हो सकता है दोस्तों कि खस प्रजाति के जो स्थानीय देवता थे वह कौन थे? मस्टो थे। और खस लोग इनकी पूजा को क्या देवाली कहा करते थे, यानी कि मस्टो की पूजा करने को देवाली कहते थे। खस जाति के वंशज भी अपने आप को आर्यों का वंशज या फिर आर्यों की संतान बताते हैं, इंपोर्टेंट है। हिमालय प्रदेश के निवासी ही खस जाति के निवासी माने जाते हैं। ठीक है, इनके मुखाकृति लंबी सीधी ऊंची नाक, मूछ, दाढ़ी, आकार लंबा चौड़ा और काफी हष्ट-पुष्ट शरीर वाले हमारे खस जाति के लोग माने जाते हैं। ठीक है, लंबे चौड़े होते हैं, हष्ट-पुष्ट शरीर के होते हैं, दाढ़ी मूछ होते हैं, गेहुआ रंग इनका होता है। इसी के साथ साथ ये कृषि और पशुपालन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका देते हैं। इसके साथ साथ ही खनिज, जड़ी बूटियों, चमड़ा, खाल, शहद, पशु पक्षियों के द्वारा भी अपनी आजीविका चलाते थे। कौन? खस लोग। और इन्हें योर वीर योद्धा के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि महाभारत में कौरवों की तरफ से इन्होंने पार्टिसिपेट किया था या युद्ध में भाग लिया था। इसी के साथ खसों का सामाजिक जीवन बहुत सरल प्रकार का था। जाति भेद का प्रचलन हमारा खसों के समय पे नहीं था। तो किस जाति के समय पे जाति भेद का प्रचलन नहीं था? तो खसों के समय पे नहीं था। और इनके कोल और किरातों के साथ में भी सौहार्दपूर्ण संबंध थे, ऐसा कहा जाता है। अठारह सौ पिचासी में ब्रिटिश युग में खसों को शूद्र वर्ग में सम्मिलित किया गया था। ये पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि ब्रिटिश काल में खसों को शूद्र वर्ग में कब सम्मिलित किया गया था? अठारह सौ पिचासी में खसों को शूद्र वर्ग में सम्मिलित किया गया था। इसी कारण वर्तमान में जो एक खस या खसिया जाति के लोग हैं, यह निम्नता का सूचक होने के कारण या शूद्र वर्ग में सम्मिलित होने के कारण ऐसा कहा जाता है कि अपने आप को खस कहलाना पसंद नहीं करते हैं। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली दोस्तों नोट डाउन करना है। और उत्तराखंड तथा ने-, नेपाल के आसपास के जो पहाड़ी क्षेत्रों के निवासी हैं, यह खस देश के रूप में भी माने जाते हैं या जाने जाते हैं। ये पॉइंट आपको दोस्तों डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। खजुराहो के लेख में हमें इसका वर्णन मिलता है। सहणपाल के बोधगया शिलालेख में भी दोस्तों हमें खस जाति के निवास का उल्लेख मिलता है। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली याद रखने हैं। कनिंघम के अनुसार मौर्य वंश का पूर्व, मौर्य वंश के पूर्व दूसरी शताब्दी में अंतिम राजा राजपाल विक्रम उत्तराखंड के राजा शक्रादित्य द्वारा हरा दिया गया था। यानी कि जो मौर्य वंश का अंतिम राजा था कौन? राजपाल विक्रम, उसे उत्तराखंड के राजा शक्रादित्य के द्वारा हरा दिया गया था। और उसके बाद में यहाँ पे फिर हमारी खस जाति शासन करती है, ऐसा भी कहा जाता है। ठीक है, तो फिलहाल तो खसों के बारे में पढ़ लें, ये पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि किसके अनुसार मौर्य वंश के, मौर्य वंश में अंतिम मौर्य वंश के अंतिम राजा रा, राजपाल विक्रम को उत्तराखंड के राजा शक्रादित्य के द्वारा हरा दिया गया था। तो कनिंघम के अनुसार ये पॉइंट आप डायरेक्टली नोट डाउन कर सकते हैं दूसरी शताब्दी के आसपास में। और उसके बाद में दूसरी व तीसरी शताब्दी के बाद में यहाँ पर हमारी क्या होती है, खसू के बाद में शक जाति आके निवास करने लगी थी। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, ठीक है। खसू के भाषा के बारे में बात करते हैं तो खस प्रजाति की प्रारंभिक भाषा संस्कृत थी ऐसा कहा जाता है। बाद में मुंडा भाषा भी इन्होंने बोलना शुरू कर दिया था कोल्हू और किरातों के संपर्क में आने के कारण, ठीक है। तो इनकी भाषा भी क्या थी, संस्कृत थी। इसी कारण ये अपने आप को आर्यों की संतान भी कहते थे, ठीक है। इनके मुख्य व्यवसाय क्या थे, कृषि और पशुपालन थे। इसी के साथ साथ में चमड़ा, जड़ी बूटी, शहद, पशु पक्षी द्वारा भी अपनी आजीविका चलाते थे, ठीक है। मुख्य व्यवसाय आपको। आप खसों में कुछ दोस्तों हमारी महत्वपूर्ण प्रथाएं थी, ये प्रथाएं आप डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपोर्टेंट है, ठीक है। पहला है क्या, घर जमाई प्रथा। घर जमाई प्रथा किसके समय पे फेमस थी, खसू के समय पे। और इसमें घर जमाई आपको बताइए, शादी होती थी तो लड़का लड़की के ससुराल मतलब मायके में रह के रहता था, तो उसे घर जमाई प्रथा कहते थे। अगला दोस्तों क्या, जेठो प्रथा। जेठो प्रथा में क्या था कि जो परिवार का सबसे बड़ा भाई होगा वह अन्य भाइयों की अपेक्षा में अधिक संपत्ति प्राप्त करता था, अधिक हिस्सा उसे मिलता था, अधिक जमीन उसे मिलती थी। और इसी के साथ अगर कोई राजा महाराजा वाला कालक्रम चल रहा है तो जेठो प्रथा, जेठो प्रथा में क्या था कि जो भी बड़ा लड़का होता था, यानी कि जेठ यानी कि जो बड़ा लड़का होता था, सबसे बड़ा लड़का होता था भाइयों में, वही आपका क्या बनता था, राजा बनता था या महाराजा बनता था, या फिर जो परगना अधिकारी या जो भी उस टाइम पे प्रोसेस चलती होगी वह था, ठीक है। यानी कि घर के ज्येष्ठ पुत्र के हिस्से में संपत्ति का अधिक हिस्सा आता था और बड़ा भाई अधिक संपत्ति प्रदान करता या प्राप्त करता था। तो जेठो प्रथा किस जाति में प्रसिद्ध थी, तो खस जाति में प्रसिद्ध थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला दोस्तों क्या, टेकुआ प्रथा। क्या टेकुआ प्रथा, तो टेकुआ प्रथा खस प्रजाति के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण प्रथा मानी जाती है। इसके अनुसार दोस्तों कोई भी विधवा अवैध रूप से किसी भी पुरुष को अपने घर में रख सकती थी। कोई भी विधवा जो स्त्री है वैध या अवैध रूप से किसी भी पुरुष को अपने घर में रख सकती थी। इस पर भी दोस्तों, ऐसा होने पर भी जो परिवार चलता था वह पति के अनुसार ही चलते रहते, यानी कि पति के मरने के बाद में वह किसी भी पुरुष को अपने पास में रख सकती थी। तो यहाँ पे पढ़ लेते हैं, वैदिक कालीन नियोग प्रथा के समान ये थी, जैसे कि यदि किसी महिला के पति की मृत्यु हो जाती है तो वह महिला अपने किसी संबंधी या अपने किसी मित्र के साथ में रह सकती थी। तो टैकुआ प्रथा किस जाति में प्रसिद्ध थी दोस्तों, याद रखना है आपको, किसमें, यह थी खस जाति में प्रसिद्ध थी। इसके अनुसार कोई भी विधवा महिला है तो वो वैध या अवैध रूप से किसी भी पुरुष को अपने घर में रख सकती थी, उसके साथ में अपने संबंध बना सकती थी और ऐसा होने पर भी जो उसका परिवार या वंश चलता था वह पूर्व पति के अनुसार ही चलते रहता था तथा वर्तमान पति से उत्पन्न संतान को ही पैतृक संपत्ति के रूप में पूर्ण हिस्सा भी मिल जाता था। तो यानी कि आप ये कह सकते हैं कि विधवा पुनर्विवाह भी आप एक हिसाब से इसे कह सकते हैं कि अगर कोई भी स्त्री विधवा हो जाती है तो किसी अन्य पुरुष के साथ में वो संबंध बना सकती थी और उसके साथ में जो उसकी संतान होगी वह उसके पहले वाले पति के जो संपत्ति है पैतृक संपत्ति में हिस्सेदार रहेगी। इसी के साथ में एक और प्रथा थी यहाँ पे दोस्तों, क्या, झटेला प्रथा। झटेला प्रथा में क्या था कि यदि कोई भी स्त्री दूसरे व्यक्ति से विवाह कर ले तो उसके पूर्व पति से उत्पन्न पुत्र को झटेला कहा जाता है। यानी कि झटेला क्या था, याद रखना आपको, झटेला प्रथा किसमें प्रचलित थी, खसू में, कि अगर किसी की भी पत्नी है किसी पुरुष की पत्नी है वह किसी दूसरे व्यक्ति से विवाह कर लेती थी तो पूर्व पति से उत्पन्न जो पुत्र होता था, पहले पति से उत्पन्न जो उसका पुत्र होता था उसे झटेला कहा जाता था। क्या? झटेला। एक और प्रथा थी दोस्तों क्या? देवदासी प्रथा। देवदासी प्रथा में क्या था? खसों के समय पे प्रथा प्रचलित थी। इसमें जो भी खस लोग थे अपनी ज्येष्ठ पुत्री को मंदिर में दान कर देते थे, जो कि देवदासी प्रथा कहलाती है। तो देवदासी प्रथा भी हमारी खसों के समय पे ही प्रचलित थी। तो इतने पॉइंट आपको खसों से याद रखना है। घर जमाई प्रथा, जेठो प्रथा, टेकुआ प्रथा। टेकुआ प्रथा यानी कि पति की मृत्यु जाती थी तो दूसरे व्यक्ति के साथ में संबंध बना के उससे जो पुत्र होता था वह पहले पति की संपत्ति का वारिस हो जाता था। यह जो थी हमारी टेकुआ प्रथा थी। झटेला प्रथा, झटेला कौन होता था? अगर किसी महिला का पहला पति जिंदा है और वह दूसरा विवाह कर लेती है और जो उसके पहले विवाह से जो उसका पुत्र था उसे झटेला कहा जाता था। देवदासी प्रथा में जो खसों की सबसे बड़ी कन्या होती थी उसे मंदिर में या मठों में दान दे दिया जाता था। यह हमारी देवदासी प्रथा के समान कहलाती थी। तो ये खसों के कुछ महत्वपूर्ण प्रथाएं थी। खस प्रजाति का संबंध मेनली ईरान से माना जाता है और इनका निवास, खस प्रजाति का निवास गांधार या कंबोज वर्तमान पाकिस्तान में भी माना जाता है और उत्तराखंड में अस्कोट, पिथौरागढ़, डीडीहाट में खस जनजाति या जाति हमारी बसी हुई है ऐसा माना जाता है। और खस प्रजाति का वर्तमान निवास नेपाल के पूर्वी क्षेत्रों में, गढ़वाल क्षेत्रों में भी माना जाता है। तो ये था दोस्तों खसू का इतिहास। खसू के बारे में जो जो पॉइंट थे इंपोर्टेंट है कि इनका वर्णन हमें कहाँ पे मिलता है, इन्हें शूद्र वर्ग में कब सम्मिलित किया गया, अठारह सौ पिचासी में, बृहद संहिता में क्या गया गया, वराहमिहिर की बृहद संहिता में, और किन किन जैसे कि महाभारत के सभा पर्व में इसका वर्णन वर्णन हमें मिलता है। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन ने खस भूमि और खस मंडली को पहले किरात मंडली नाम से भी वर्णित किया हुआ है। क्या क्या प्रथाएं थी इसमें, कौरवों की तरफ से इन्होंने युद्ध में भाग लिया था। घर जमाई प्रथा, जेठो प्रथा, झटेला प्रथा, टैकुआ प्रथा, देवदासी प्रथा, ये प्रथाएं आपको याद रखनी है। और किन किन पुस्तकों में इनका वर्णन किस रूप से हुआ है, खस मंडली के रूप में इनका आकार कैसा था और किस टाइप से अपना जीवन यापन करते थे, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं खसों के संबंध में। अगर आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है तो यहीं से पूछा जाएगा। कोई भी पॉइंट इनमें से दोस्तों उठा लेगा कि टैकुआ प्रथा किसमें प्रचलित थी, जेठो प्रथा किसमें प्रचलित थी, घर जमाई प्रथा किसमें प्रचलित थी, तो ये सब खसों के समय पर प्रचलित थी। ये पॉइंट आपको दोस्तों डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। अगला हमारा दोस्तों क्या, शक जाति। तो शक जाति के बारे में ज्यादा कुछ नहीं है, दो से तीन पॉइंट है बस। आपको ये मोटे मोटे इंपोर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं कि खसों के बाद में ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे शकों का आधिपत्य था और शकादित्य के द्वारा मौर्य वंश के अंतिम नरेश राजपाल विक्रम को दूसरी शताब्दी के आसपास में मार दिया गया था। उसके बाद में इसके बाद में यहाँ पे शक लोग आ गए थे और शक जाति ने भी उत्तराखंड में निवास किया था। और शक जाति भी पशुचारक और अश्वपालक जाति के रूप में जानी जाती है। तो पशुचारक और अश्वपालक के रूप में जानी जाती है। और खसू सॉरी शकू में भी मिस्रवासियों की भांति मृतकों की समाधि में उनकी प्रिय वस्तुएं रखने की प्रथा थी। तो प्रश्न दोस्तों आपसे एग्जाम में बन सकता है कि किस जाति में मिस्रवासियों की भांति मृतकों की समाधि में उनकी प्रिय वस्तुएं रखने की प्रथा थी, तो वह थी शक जाति में। याद रखना आपको, शक जाति में मिस्रवासियों की भांति मृतकों की समाधि में उनके प्रिय वस्तुएं रखने की प्रथा प्रचलित थी। उत्तराखंड के साथ साथ ही लद्दाख, लाहौल, चंबा, कन्नौर आदि क्षेत्रों में भी हमारी ये शक जाति निवास करती थी, ऐसा कहा गया है। ठीक है, और जो हमारा मलारी गांव है अभी, वहां पे भी हमारी शक जातियां निवास करती थी, ऐसा भी माना जाता है, ठीक है। खस और शक दोनों प्रजातियों को दोस्तों एक दूसरे का मतलब पैरेलल माना जा सकता है, आप ये कह सकते हैं, क्योंकि खसों को ही शक या दोनों की जो विशेषताएं हैं वह भी समान मानी जाती है, रुचि पेशा सब कुछ समान है। जैसे कि अगर हम बात करें कि खस भी क्या होते हैं, शकों की तरह ही लंबे चौड़े हष्ट-पुष्ट शरीर वाले, लंबी नाक युक्त दाढ़ी मूछ वाले होते हैं, गेहूं रंग के होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें इन दोनों में क्या थी, से, फेम, सेम सेम थी खसों में और शकों में। तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि खस नहीं होगा दोस्तों, शक क्या थे, मध्य एशिया से आई हुई पशुपालक और अश्वपालक जन जाति थी। राहुल सांकृत्यायन के अनुसार शक क्या है, खसों का अपभ्रंश है। किसके अनुसार? राहुल सांकृत्यायन के अनुसार, क्योंकि इनकी जीवन शैली या इनका जो रहने का ढंग था वह दोनों एक हिसाब से पूरा सेम सेम ही था, आप ऐसा कह सकते हैं। रंग रूप आकार प्रकार रुचि पेशे में समानता पाई जाने के कारण ही राहुल सांकृत्यायन ने खसों को शकों का अपभ्रंश कहा है, यानी कि शकों को खसों का अपभ्रंश कहा है। उत्तराखंड के अधिकांश से सूर्य मंदिरों में शक जाति के निवास के साक्ष्य में मिलते हैं। तो कहाँ से? सूर्य मंदिरों से हमें शक जाति के निवास के साक्ष्य मिलते हैं। मृतकों की समाधियों में उनकी प्रिय वस्तुएं शक जाति के लोग रखते थे और मलारी में हमें ये चीजों के प्रमाण मिलते हैं मलारी गांव में, ठीक है। खस व शकों की शारीरिक बनावट एक जैसी होती है और आकार निराकार एक जैसा होता है, इसी कारण शकों को खसों का अपभ्रंश कहा जाता है। कत्यूरी वंश को भी दोस्तों शकों का वंशज ही माना जाता है। तो प्रश्न इंपोर्टेंट है कि हिमालय की हिमालय का जो प्रथम ऐतिहासिक वंश है कत्यूरी, उन्हें किसका वंशज माना जाता है? तो इन्हें शकों का वंशज माना जाता है। किसका? शकों का वंशज माना जाता है, ठीक है। और कहीं कहीं कहा जाता है कि कत्यूरी राजवंश क्या है, खस जाति से संबंधित है। तो आपको याद रखना है क्या कि हिमालय का प्रथम ऐतिहासिक वंश कत्यूरी राजवंश या फिर हम कह सकते हैं कार्तिकेयपुर राजवंश किससे संबंधित था? तो शकों से संबंधित था, ऐसा कहा जाता है। किससे? शकों के ही वंशज माने जाते हैं कत्यूरी वंश के लोग, ठीक, कत्यूरी वंश के शासक, जो कि आपने कत्यूरी राजवंश में पढ़ा होगा। कत्यूरी राज्य के अशोक चल को बोधगया शिलालेख में खस देश का नरेश बताया गया। जो कत्यूरी राज्य का अशोक चल था उसे शिलालेख में खस देश का नरेश बताया गया है। राहुल सांकृत्यायन के अनुसार उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश कत्यूरी राजवंश भी शकों से संबंधित था, ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा। और शक प्रजाति या प्राचीन शक जो थी प्राचीन मध्य एशिया में रहने वाली स्किथी लोगों की एक जाति या जनजाति के समूह के रूप में भी जानी जाती है। किसमें? किसकी? स्किथी लोगों की जनजाति या जनजातियों के समूह के रूप में भी हमारी शक जाति को जाना जाता है। तो शकों के बारे में एक दो पॉइंट इंपोर्टेंट है कि खसों का अपभ्रंश इसे माना जाता है। मिस्रवासियों की भांति मृतकों की समाधि में प्रिय वस्तुएं रखने की इसमें प्रथा थी। रंग रूप आकार रुचि पेशे में खसों के समान ही ये थे। और राहुल सांकृत्यायन जी कहते हैं कि हिमालय का जो प्रथम ऐतिहासिक वंश है हमारा, वह जो कत्यूरी वंश है वह भी शकों से ही संबंधित रहा है, ठीक है। इसी के साथ साथ में कत्यूरी नरेशों के समकालीन यशोवर्मन चंदेल के खजुराहो शिलालेख के अनुसार उसने खस नरेश को शक्ति, खस नरेश की शक्ति को तोला था। तो ये पॉइंट भी हमें कहीं कहीं देखने को मिलते हैं। इसी कारण आगे जाके ये भी कहा जाता है कि कत्यूरी वंश खस जाति से, से भी संबंधित था। तो खस और शक इसीलिए कहा जाता है कि दोनों एक दूसरे के अपभ्रंश हैं। तो यहाँ से क्या क्या प्रश्न बनेंगे, किस किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे वो मैंने आपको बता दिया है, खसों से भी और शकों से भी। तो जो ये पॉइंट लिखा रखे हैं, एक एक पॉइंट यहीं से आपका कुछ ही प्रश्न बन जाएगा कि बोधगया शिलालेख में क्या कहा गया है, किस शिलालेख में क्या कहा गया है।
या कत्यूरी किसके वो कत्यूरी जो शासक थे किससे संबंधित माने जाते हैं, तो खसू से संबंधित पाए जाते हैं। मलारी के बारे में पूछा जाएगा कि मलारी से हमें किस जाति के निवास के बारे में पता चलता है, तो शकों के निवास के बारे में पता चलता है। मलारी गांव जो कि कहाँ स्थित है दोस्तों, चमोली में स्थित है मलारी गांव, ठीक है। ये सब चीज़ें आप लोगों को डायरेक्टली नोट डाउन करनी है। अगर प्रश्न पूछा जाता है तो यहीं से पूछा जाएगा। इससे आगे भी दोस्तों एक दो चीज़ें हमें मिलती है कि खस नरेश, जो ये कहा गया कि यशोवर्मन चंदेल के खजुराहो शिलालेख में कहा गया है कि उसने खस नरेश की शक्ति को तोला था। अब खस नरेश कौन था इसका उसने नाम यहाँ पे नहीं दिया है, और ऐसा कहा है कि वह एक कत्यूरी नरेश रहा होगा। कत्यूरी नरेशों के समकालीन में धर्मपाल, देवपाल, नारायणपाल के अभिलेखों में खस नरेश या खस देश को उनके अधीन भी बताया गया है। कत्यूरी राज्य के अशोक चल के बोधगया शिलालेख में हमें खस देश का नरेश बताया गया है, किसको, अशोक चल को, ठीक है। और इसी कारण कहा जाता है कि ये खस जाति से संबंधित था। तो ये अलग अलग फैक्ट हैं, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे है नहीं, ठीक है। और प्राचीन काल में उत्तराखंड के ब्राह्मण और राजपूत जातियों में ऊंच नीच का भेदभाव अधिक था। इसी के कारण कहा जाता है कि जो उच्च जाति के राजपूत लोग जिन जातियों को हेय या निम्न जाति का समझते थे उन्हें फिर बाद में खस कहा गया। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो इतने पॉइंट आप दोस्तों यहाँ पे डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिएगा फिलहाल खसों और शकों के बारे में। तो यहाँ पे हमारा जो प्राचीन इतिहास में चार हमारी जातियाँ थी, कोल, किरात, खस और शक, इनके बारे में हमने अच्छी तरीके से पढ़ लिया है और इतना आप डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।